नमस्कार दोस्तो स्वागत हैं आप सभी का आपके इस्ट्यूट पर चैनल रिल सांस्त्रम है तो दोस्तो पिछली दो वीडियोज में हमने देखा कि हमने WP और WG क्लास की स्टीम लोकोमोटिव्स के बारे में बात की थी जो भारती रेलवे के सबसे एडवांस और सबसे सफल भाप इंजन हुआ करते थे लेकिन दोस्तो आज हम आपसे बात करने वाले हैं WDM2 के बारे में जो भारती रेलवे का सबसे सफल डीजल इंजन था जिसने धीरे धीरे भारती रेलवे मेंसे भापिन जनों को खत्म करना शुरू कर दिया था तो वीडियो में आगे वढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया क्योंकि भाप इंजनों की जो इनिशल कोस्ट थी यानि कि इने बनाने में जो खड़्चा आता था वो कम होता था लेकिन जब इंडियन रेलवे को इनके पॉलिशन और कॉयला कंजप्शन और पानी की खपत के बारे में गया दुगा तो भारती रेलवे ने इन्हें डीजल इ पहला डीजल इंजन इंपोर्ट किया जिसका नाम था WDM-1 एक 1980 होर्सपावर का मिक्स्ट कैटिगरी का इंजन था यानि कि ये इंजन पैसेंजर ट्रेन और मालगाडियों दोनों के लिए बनाए गया था लेकिन इस इंजन का अधिकतर यूज मालगाडियों के लिए हुआ ये लोकोमोटिव की अधिकतम रफ्तार 105 किलोमीटर पतिगंटा थी जो कि उस टाइम के फास्टेस्ट इंजन WP क्लास से काफी कम थी WDM-1 जो कि 1977 से 1969 के बीच में दो साल तक अमेरिका से इंपोर्ट किये गए थे इस दोरान ऐसे 100 इंजनों को अमेरिका से भारत में इंपोर्ट किया गया था लेकिन भारती रेलबे की उम्मीदों पर पानी जब फिरा जब भारती रेलबे को पता चला के WDM-1 जो भारतीय रेलबे का पहला डीजल इंजन है वो कहीं न कहीं WP और WG क्लास भाप इंजनों के सामने नहीं टिक पाया था क्योंकि WP और WG क्लास लोकोमोटिव की होर्स पावर 2600 से ज़्यादा थी वहीं WP क्लास लोकोमोटिव अधिक्तम 110 से 115 क्लोमेटर पतिगंटा की रफ्तार से गाड़ियों को खीच सकता था इसलिए रेलबे ने इस लोकोमोटिव को और ज़्यादा ध्यान नहीं दिया और फिर डीजल इंजन के SFL होने के कारण भारती रेलबे की चिंता बढ़ती गई और ही चिंता लाजमी थी क्योंकि भाप इंजन चलते अच्छे तो थे लेकिन वो पानी और कोईले की खपत ज़्यादा किया करते थे और फिर वो साल आया 1962 का जब भारती रेलबे ने दो प्रोटो टाइप मॉडल एक अमेरिकन लोकोमोटिव कमपनी से और एक इलेक्ट्रिक मोटिव डीजल EMD से इंपोर्ट किये दोनों ही लोकोमोटिव इंडिन रेलबे ने इंपोर्ट किये जो लोकोमोटिव एलको से इंपोर्ट किया था उसका नाम WDM 2 नाम दिया गया उसे जो 26 होट्स पावर का इंजन था जो 16 सिलिंडर 4 स्ट्रोक टर्वो सुपर चार्ज इंजन था वहीं EMD के WDM 4 की बात करें तो वो भी 16C 16 सिलिंडर 2 स्ट्रोक का इंजन था दोनों ही मॉडलों मैंसे भारती रेलवे को किसी एक इंजन को मास प्रोडक्शन के लिए चुनना था लेकिन गाइज इंडियन रेलवे ने EMD के WDM 4 की जगे एलको का WDM 2 ही मास प्रोडक्शन के लिए चुना जो की बारती रेलवे में डॉमेस्टे के लिए प्रोड्यूस किया गया लेकिन दोस्तों अगर हम WDM 4 पर एक नज़र डालें तो WDM 4 लोकोमोटिव WDM 2 लोकोमोटिव के मुकाबले काफी टेकनोलोजिकल एडवांस था WDM 4 लोकोमोटिव की अधिक्तम रफ्तार 140 किलोमेटर पतेगंटा थी साथी साथ इस लोकोमोटिव ने ट्राइल्स में अपनी रफ्तार 145 से भी जादा चुई थी लेकिन उस टाइम पर इंडिन डेल्वे का ट्रेक्स इंफ्राट्रेक्चर इतना अच्छा न होने के कारण सुरक्षा के नियमों को ध्यान में रखते हुए इसकी अधिक्तम रफ्तार को 120 की सीमित रखा गया और यह वोई लोकोमोटिव बना जो भारती रेल्वे की प्रथम सुपरफास्ट ट्रेन राजदानी एक्स्प्रेस को खीचने वाला लोकोमोटिव बना और यह लोकोमोटिव भारत के पहले इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव डलुए पी वन के आजाने तक भी 1916 तक भारती रेल्वे का सबसे तेज इंजन रहा था दोस्तों आपके मन में एक ख्याल जरूर आया हुगा कि जब WDM4, WDM2 के मुकाबले टेकनोलोजी में जाड़ा एडवांस था इस पीड में भी फास्ट था तो इंडियन रेल्वे ने WDM4 को प्रोडेक्शन के लिए क्यों नहीं चुना तो इसका में रीजन ये था कि EMD जो उस टाइम पर WDM1 लोकोमोटिव बनाने की जो कमपनी थी उसने टेकनोलोजी के ट्रांसफरक से मना कर दिया था जिसके कारण इंडियन रेल्वे ने इस लोकोमोटिव को मास्ट प्रोडेक्शन के लिए नहीं चूज किया था और दोस्तो जिसके बाद इंडियन रेल्वे ने WDM2 को मास्ट प्रोडेक्शन के लिए चूज कर लिया और फिर WDM2 locomotives को ही mass produce किया गया 1962 में जो पहला WDM हिंदुस्तान में आया था उसका नमबर था 18,040 फिर जो पहला diesel engine जो की WDM2 Indian Railway ने खुद हमारे हिंदुस्तान में wilt kit से बनाया था यानि की parts resemble करके बनाया था उसका नमबर था 18,233 जिसका नाम कुंदन रखा था आलवाद यानि की 1967 में WDM2 ने पहली बार किसी express train को खीचा वहीं अगर कुछ express train जैसे की तेलंगना एक्सप्रिस, केरला एक्सप्रिस, हिंगिरी एक्सप्रिस जैसी trainों को तो शुरुआस से ही WDM2 locomotives ने खीचा था क्योंकि इन train का introduction 1970 के बाद में किया गया था लेकिन 1985 तक भारत की 50-60% एक्सप्रिस सुपरफास trainों में WP class steam locomotives का ही यूज होता था लेकिन 1985 के बाद WDM2 ने steam engines का सफाया धीरे-धीरे करना शुरू कर दिया और इन locomotives ने 1995 तक आते आते भारत में से भाप engine को बिल्कुल पूरी तरीके से समाप्त कर दिया था WDM2 locomotives को 1962 से लेकर के 1998 तक बनाए गया था इस दोरान इस locomotives के 2800 से भी जादा prototype models वनकर आये थे जो इंडिया में बने थे लेकिन दोस्तों आपने वो कहावत तो सुनी होगी कभी भी किसी एक की बात साथ नहीं चलती है यानि कि हमारे WDM2 locomotives थे तो नए लेकिन जब technology बड़ी टाइम बदलता गया तो WDM2 locomotives भी पुराने होने लगे और फिर इंडियन रिल्वे ने इन WDM2 locomotives को स्क्रैप करना शुरू कर दिया फिर इन कुछ WDM2 locomotives को rebuild करके एक नया engine मनाये गया जिसका नाम था WDM3 है जो की बहुत एक अच्छा गेम चेंजर सावेत दुआ था इंडियन रिल्वे के लिए और कई सारे WDM2 locomotives को बांगला देश और स्रीलंका जैसे देशों में ट्रांसफर कर दिया था WDM2 के present scenario के बारे में जाने तो आज भी 10 WDM2 locomotives इंडियन रिल्वे ने प्रिजर्व करके रख रखे हैं और 10 से बारे locomotive अब भी चलने की इस्तिती में जो की mainland duty या फिर संटिंग duties में दिखाई देते हैं टेकनलोजी के ट्रांसफर ने उस टाइम के modern WDM2 को भी पुराना बना दिया और इस इस्तिती तक लाकर पहुंचा दिया तो दोस्तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राब करना न बूले और कमेंट सेक्षन में हमें जरूर बताएं कि आपको हमारी जानकारी कैसी लगी मिलते हैं किसी और वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जै वारत टेक कियर